नमस्कार विद्यार्थियों, Shri Shakti Classes में आपका पुनः स्वागत है। हमने पूरे जो हमारे Narration है वो पढ़ लिए थे। अब जो Narration, पैसिव वॉइस और ग्रामर में जो हमने correct form of the verbs की थी, उनमें से हम कुछ क्वेश्चंस उठाएँगे एक दो दिन, और उन क्वेश्चंस के हम जो ऊपर सॉल्यूशन है वो करते रहेंगे। उसके बाद आपका टेस्ट लिया जाएगा। तो मंडे को आपका इसका टेस्ट होगा, तीनों जो पढ़े हैं हमने। उसके बाद मंडे तक आपके पास जो गोल्डन रेज बुक है उसका आपको अरेंजमेंट कर लेना है, ताकि हम अपना जो पार्ट है वो शुरू कर सकें। और लेटर राइटिंग वगैरह जो है वो पहले करवाए हुए हैं आपको, तो उनकी आवश्यकता इतनी ज़्यादा नहीं पड़ेगी। जैसे पैराग्राफ राइटिंग है ये भी करवाया हुआ है, तो ये एक बार वापस पढ़ेंगे। उससे पहले हम कुछ एक दो हमारे जो पार्ट हैं गोल्डन रेज में वो हम पहले पढ़ेंगे। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो Narration और पैसिव वॉइस में पहला है कि Narration में जो हमारा सेंटेंस आता है इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव सेंटेंस में डब्ल्यू एच वर्ड और हेल्पिंग वर्ब दोनों टाइप हमने पढ़े थे। तो इनका किस प्रकार से हम पैसिव वॉइस बनाएँगे। तो पहला सेंटेंस है, आपको खुद को कोशिश भी करनी है साथ साथ में, हम केवल उतना ही करेंगे जितने चेंजेज आते हैं। तो पहला है she said to me do you like this book और नॉट। यहाँ पर साइन ऑफ इंटरोगेशन है, तो हेल्पिंग वर्ब से प्रश्न पूछा गया है। सेड टू किसमें चेंज हो जाएगा, प्रश्न पूछने को आस्क कहते हैं, सेकंड फॉर्म है तो यहाँ पर क्या होगा, आस्क्ड। उसके बाद इन्वर्टेड कोमा को हटाएँगे, बाकी चीज तो ये सेम ही रहेगी, सी का सी, मी का मी यहाँ पर आएगा। फिर आगे क्या करेंगे हम, इन्वर्टेड कोमा को हटाएँगे। तो अगर हेल्पिंग वर्ब से वाक्य की शुरुआत होती है तो इन्वर्टेड कोमा को हटाने के लिए इफ या वेदर का प्रयोग किया जाता है। हम ऑलमोस्ट किसका यूज करते हैं, इफ का। एक जगह मैंने कहा कि आपको वेदर का यूज करना ही है, और वो था कि वाक्य में और का ऑप्शन हो, और लिखा हुआ हो। यहाँ देख लो, do you like this book और नॉट, क्या तुम इस बुक को पसंद करते हो या नहीं। तो आपके मन में एक तो ये प्रश्न आ रहा होगा कि इसमें ये नेगेटिव सेंटेंस है, तो नेगेटिव सेंटेंस तो ये होता कि तुम पुस्तक पसंद नहीं करते हो, और इंटरोगेटिव एंड नेगेटिव होता तो क्या होता, क्या तुम इस बुक को पसंद नहीं करते हो। जबकि इसका हिंदी अर्थ क्या है, क्या तुम इस बुक को पसंद करते हो या नहीं। इसका मतलब है ये नेगेटिव सेंटेंस नहीं है, उसको चॉइस पूछी गई है कि किस चीज़ को तुम प्रीफर करोगे। तो आप, क्योंकि अभी आप करोगे कि डू के डू डिड में चेंज हो जाएगा और नोट आया हुआ है, नोट तीसरे स्थान पर होना चाहिए, यहाँ पर तीसरे स्थान पर नहीं है। तो यहाँ पर पहली बात जो मेन बात है, वाक्य में क्या लिखा हुआ है, और लिखा हुआ है। तो हम इन्वर्टेड कोमा को हटाने के लिए किसका यूज करेंगे, वेदर का।
इफ़ का भी यूज होता है, लेकिन और वाले सेंटेंस में हमें वेदर का ही यूज करना है। उसके बाद में जो हमारा साइन ऑफ इंटरोगेशन है हमें इसको हटाना है। साइन ऑफ इंटरोगेशन कब हटता है? जब हमारा जो, जो सेंटेंस है उस सेंटेंस में सब्जेक्ट पहले आ जाए, हेल्पिंग और बाद में आए। कहने का मतलब है ये जो यू है ये हमारा सब्जेक्ट है, पसंद करने का काम तुम करते हो या नहीं, तो ये हमारा सब्जेक्ट इसकी जगह और ये जो हेल्पिंग वर्ब है वो यहाँ पर आएगी। तो यू सेकंड पर्सन है, जितने भी चेंज होते हैं वो अंदर होते हैं बाहर देखकर। सेकंड पर्सन किसके अनुसार चेंज करना है, हमारा टारगेट क्या है, किसको चेंज करना है, यू को चेंज करना है। सेकंड पर्सन होता है वो ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। ऑब्जेक्ट में यहाँ पर ये सब्जेक्ट है, ये मेन वर्ब है और ये हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, मी। तो यू है, ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। ऑब्जेक्ट में मी है, मी किसका केस है, आई का। You subjective case है, कैसे पता चला, लाइक यानी पसंद करना मेन वर्ब से पहले है, सब्जेक्टिव है। तो यहाँ पर भी जो मी होगा हम मी को चेंज करेंगे, इसका भी कौन सा केस आएगा, सब्जेक्टिव। तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, आई। फिर कहा कि डू यहाँ जाएगा, तो हम देखते हैं कि वाक्य अब सिंपल बन रहा है। अभी तो क्या था, इंटरोगेटिव है, अब सिंपल बन रहा है। तो प्रेजेंट सिंपल किसमें चेंज होता है, पास्ट सिंपल में। और पास्ट सिंपल के सिंपल सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग नहीं होता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी। कहने का मतलब है यहाँ पर क्या नहीं होगा, डिड नहीं होगा। क्यों? क्योंकि डिड के यहाँ पर क्या आना चाहिए था, नोट। नोट है नहीं, तो ये हम डिड को हटा देंगे और यहाँ पर लाइक, लाइक की सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगी, लाइक्ड। टाइम एंड डिस्टेंस संबंधित परिवर्तन में हमने पढ़ा था कि दिस को किसमें चेंज करना है, डेट में, बुक और नोट। यानी इस प्रकार से हमारा सेंटेंस है वो चेंज होगा। अगला सेंटेंस है, आपको इस सेंटेंस को चेंज करना है कि किस प्रकार से ये चेंज होगा। आप अपनी तरफ से जल्दी से ट्राई करो।
इन्वर्टेड कोमा है, डब्ल्यू एच वर्ड से वाक्य की शुरुआत है, लास्ट में क्या आया हुआ है, साइन ऑफ इंटरोगेशन, प्रश्न पूछा गया है तो पूछने को आस्क कहते हैं, हम आस्क्ड कर सकते हैं यहाँ पर, ऑब्जेक्ट नहीं है तो भी, क्योंकि हमें पता है कि क्या पूछा गया है, प्रश्न पूछा गया है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, आस्क्ड। उसके बाद इन्वर्टेड कोमा को हटाना है तो सेंटेंस कौन सा है, डब्ल्यू एच वर्ड है, तो इन्वर्टेड कोमा को हटाने के लिए जो डब्ल्यू एच वर्ड होता है उसी को ही यूज किया जाता है। यहाँ वूज का वूज ही आएगा। फिर देखो यहाँ पर इज है, थोड़ा सा हमें दिमाग यूज करना है कि ये सेंटेंस कौन सा है। जो सेंटेंस है वो इंटरोगेटिव है, डब्ल्यू एच वर्ड वाला इंटरोगेटिव है। इंटरोगेटिव सेंटेंस का फॉर्मेट क्या होता है, एक बार डब्ल्यू एच को छोड़ दो क्योंकि डब्ल्यू एच तो शुरुआत में ही आता है। डब्ल्यू एच के तुरंत बाद यहाँ हेल्पिंग वर्ब, फिर हमारा डब सब्जेक्ट होता है। ये हमारा सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है। ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि यहां पर आपको कंफ्यूज करने वाली जो चीज है वो है बुक, कि सर यहां पर बुक है तो बुक हेल्पिंग वर्ब थोड़ी, आपको ही पता है कि बुक एक नाउन है, संज्ञा है, किताब है। तो मैंने कहा था अगर डब्ल्यू एच के वर्ड के बाद में जैसे how many में आता है, how much में आता है, उसी प्रकार वूज में क्या आया है, वूज अधिकार को शो करने के लिए कि ये जो किताब है वो किसकी है। तो यहाँ पर जो, जो बुक है, आप क्या करोगे कि सर ने कहा था कि ये यहाँ पर, ये यहाँ पर, ये दिमाग में आता है। तो पहले तो ये देखो ऊपर वाला सेंटेंस ही देख लो, ये जो डू है उसके बाद सब्जेक्ट है, यानी ये हेल्पिंग वर्ब है, इसके बाद सब्जेक्ट है, तो ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर है, यानी इसका मतलब हमें दिस को ले जाना है, क्योंकि ये तो इसके साथ में फिक्स आएगा अधिकार को पूछने के लिए, इसलिए दिस इस प्रकार से चेंज होगा। वूज बुक तक आप कुछ नहीं करोगे, इसमें कोई चेंजेज नहीं करना है। तो किस प्रकार बनेगा सेंटेंस, वूज, उसके बाद बुक को यहीं रहने देंगे। अब हम क्या करेंगे, is R M was were में चेंज होता है। अगर मैं यहाँ वाज लगा दूं तो साइन ऑफ इंटरोगेशन हटेगा नहीं, तो कहने का मतलब है दिस पहले आएगा, दिस का टाइम एंड डिस्टेंस संबंधित परिवर्तन में क्या होता है, डेट, और वाज किसमें चेंज हो जाएगा, सॉरी is किसमें चेंज हो जाएगा, वाज में।
अब यहाँ पर वाज ही क्यों हुआ? क्योंकि बुक लिखा हुआ है, बुक्स नहीं लिखा हुआ है। अधिकार चीज जिसके ऊपर बुक के ऊपर अधिकार है उसके बारे में पूछा गया है, तो बुक के बारे में, बुक एक ही है तभी क्या लगाया है? वाज। वैसे दिस भी क्या होता है? सिंगुलर, दैट भी क्या होता है? सिंगुलर होता है। उसके बाद में अगला है कैप्टन सेड टू अस, हमसे कप्तान ने पूछा are you going to join the camp, जो प्रशिक्षण जो कैंप है वो तुम उसे ज्वाइन करने जा रहे हो या नहीं, यानी कि तुम उसको ज्वाइन करोगे क्या। तो सबसे पहले पर्सन पूछा गया है, सेड टू लिखा हुआ है, किसमें चेंज होगा? आस्क्ड में। उसके बाद इन्वर्टेड कोमा को हटाएँगे तो वाक्य की शुरुआत किससे है? आर से। आर है तो यहाँ पर हम क्या लगाएँगे? इफ। फिर हमें सेंटेंस को कैसा करना है? असर्टिव सेंटेंस करना है, तो you subject यहाँ और आर यहाँ पर, तभी वाक्य कैसा बनेगा? सिंपल सेंटेंस असर्टिव बनेगा। तो you second person है, सब्जेक्टिव केस है, यू को ही चेंज करना है। यहाँ सब्जेक्ट तो यहाँ पर भी जिसको चेंज कर रहे हैं उसका सब्जेक्टिव केस आएगा। यू है, ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है, ऑब्जेक्ट में क्या है? अस। अस का मतलब वी का केस है, तो सब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा अस का? वी। उसके बाद इज आर एम किसमें चेंज होते हैं? वर में। इज आर एम पर ही हमें ध्यान देना है, बाकी कोई चेंज नहीं करना है। यहाँ पर गोइंग का गोइंग, टू का टू ज्वाइन द कैंप, ये फुल स्टॉप लग जाएगा, क्योंकि अब साइन ऑफ इंट्रोगेशन हट जाएगा, क्योंकि सब्जेक्ट पहले आता है और उसके बाद हेल्पिंग और बाद में आती है, तो असर्टिव सेंटेंस बन जाता है। अगला सेंटेंस है शी सेड टू हिम, उसने उसको पूछा, whom did you give my book, तुमने मेरी बुक है वो किसको दी थी। तो वूम का प्रयोग, वो का प्रयोग हमने सम बेसिक टर्म्स में पढ़ लिया था। पर्सन पूछा है सेड टू, तो सेड टू किसमें चेंज हो जाएगा? आस्क्ड में। इन्वर्टेड कोमा को हटाने के लिए जो डब्ल्यू एच वर्ड आता है उसी को ही लगाएँगे, तो यहाँ पर वूम का वूम ही रहेगा। ये हेल्पिंग वर्ब, ये हमारा सब्जेक्ट, ये इधर इधर ऐसे होंगे तभी तो क्या होगा, वाक्य सिंपल असर्टिव बनेगा। तो you second person है, यानी कहने का मतलब है यू तो इस वोम के तुरंत बाद में आएगा, डिड का जो भी चेंज होकर आएगा डिड यहाँ पर, कहने का मतलब हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर आएगी। तो you second person है, सेकंड पर्सन में क्या है? हिम।
सेकंड पर्सन कहने का मतलब सेकंड पर्सन है वो ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। ऑब्जेक्ट में क्या है? हिम है। हिम किसका केस है? ही का। सब्जेक्टिव केस है, ये बताने की आवश्यकता नहीं है, तो यहाँ क्या हो जाएगा? ही। फिर डिड किसमें चेंज होता है? डिड आता है पर पास्ट सिंपल में, हेड, हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी, तो सभी के साथ हेड ही लगता है, हेड। और इस टेंस में हमें ध्यान रखना था क्योंकि डिड किसमें चेंज होता है? हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो गिव यहाँ मेन वर्ब है, तो गिव की थर्ड फॉर्म क्या होगी? गिव, गेव, गिवन। ये समझ में आ गया होगा। इसी टेंस का मैंने बोला था कि यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखना है आपको। बाकी में क्या हुआ, प्रेजेंट में, प्रेजेंट में प्रेजेंट सिंपल का ध्यान रखना था, बाकी हेज है वो हेड में चेंज हो रहा था, has been, have been, had been में चेंज हो रहा था। लेकिन पास्ट सिंपल में हमें ध्यान रखना है कि हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी। उसके बाद है माई, तो माई फर्स्ट पर्सन है, I my me. First person किसके अनुसार चेंज होता है? सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट में क्या है? सी। ये तो पता है ना सब्जेक्ट क्या होता है, तो सी है तो सी का पॉजिटिव केस क्या होगा? सी हर हर, तो यहाँ हो जाएगा हर बुक। इस प्रकार से ये चेंज होगा। आज हमारा जो फोकस है वो डब्ल्यू एच वर्ड पर ही है, ताकि हमें एक एक जितने सेंटेंस पढ़े हैं वो सभी समझ में आ जाए, क्योंकि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में इतने नहीं आते हैं, ऑप्टेटिव में भी नहीं आते हैं, बाकी जो डब्ल्यू एच वर्ड है इसमें ही कंफ्यूजन होती है सबसे ज़्यादा। अगला है ही सेड टू हर, उसने उससे पूछा। यहाँ पता तो चल रहा है ना हर क्या है, ये पुल्लिंग ये स्त्रीलिंग। हाउ मेनी ब्रदर्स, कितने भाई, संख्या पूछने के लिए किसका यूज किया जाता है? W H word, sorry how many का, मात्रा पूछने के लिए हाउ मच का, क्योंकि ये हमने बेसिक टर्म्स में पढ़े हैं और ये आपके अनसीन पैसेज आते हैं टेंथ क्लास में चौदह नंबर के, तो इन्हीं प्रश्नों के ऊपर होता है, ये हमने पहले पढ़ लिए। How many brothers do you have, तुम्हारे कितने भाई हैं, तो यही बात है यहाँ पर, helping verb do subject you, हमें यहाँ तक कोई मतलब नहीं है। मतलब क्यों नहीं है? क्योंकि डब्ल्यू एच वर्ड के बाद जहां पर हेल्पिंग वर्ब होगी हम उसके बाद में सब्जेक्ट लेकर आएंगे। तो क्या होगा, how many brothers do you have, यहां पर तक हम नहीं देखेंगे, यहां तक जितना आया हुआ उतना ही लिखेंगे। अब ये हेल्पिंग वर्ब यहां है तो हेल्पिंग वर्ब के आगे सब्जेक्ट होगा, तो सेंटेंस कैसे चेंज होगा, सेड टू है, किसमें चेंज हो जाएगा, आस्क्ड में डब्ल्यू एच वर्ड है तो how many how many ही रहेगा। How many भी डब्ल्यू एच वर्ड में आता है। ब्रदर्स यहाँ तक कोई चेंज नहीं करेंगे, यही ध्यान रखना है। ये एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं इस प्रकार के। डब्ल्यू एच वर्ड के तुरंत बाद आप क्या करोगे, पहले सब्जेक्ट लाने की कोशिश करोगे। सब्जेक्ट यहाँ पर है, जो भाई है वो कितने हैं तुम्हारे, इसका मतलब इसको है, तो यहाँ पर इससे हम चेंज हो जाएंगे। कहने का मतलब ब्रदर्स तक आपको कुछ नहीं करना है। अब है यू, ये यहाँ पर आएगा। You second person है ऑब्जेक्ट के अनुसार, और क्या है, कौन सा केस है, सब्जेक्टिव। कैसे पता चला, ये रही हेव की फॉर्म। Have क्या होता है, पोजेशन, अधिकार को शोधित करने के लिए हेव का प्रयोग किया जाता है। हेल्पिंग वर्ब नहीं है, हेल्पिंग वर्ब तो क्या है, ये रही do, present simple. तो यू है second person, second person object के अनुसार, ऑब्जेक्ट में क्या है, हर, तो हर का सब्जेक्टिव केस क्या होगा, सी। Do change होगा नहीं किसमें, डिड में, क्योंकि नोट नहीं है। तो हेव हमारी मेन वर्ब है, हेव की सेकंड फॉर्म क्या होगी, हेड। ये हमारे चार पांच जो एग्जाम्पल हैं डब्ल्यू एच वर्ड के वो थे, और कुछ और उदाहरण करते हैं इन पर कि किस प्रकार से ये होते हैं। अब डब्ल्यू एच वर्ड पढ़ रहे हैं, हेल्पिंग वर्ब वाले जो सेंटेंस वो हमने पढ़ लिए, इनके उदाहरण और करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको एक अनसीन पैसेज अपनी नोटबुक में आपको करना है डेली। जो पिन पेज आता है बीच में से, जहां पर आप ग्रामर का काम कर रहे हो वहां पर वो ग्रामर का काम कंटिन्यू करना है, रखना है। पिन पेज के बाद में आपको एक डेली का एक अनसीन पैसेज करना है। जो अनसीन पैसेज आप करोगे, उस अनसीन पैसेज को करने से पहले मैंने डब्ल्यू एच वर्ड बताए थे कि इस वाई का मतलब क्या होता है, वेन का मतलब क्या होता है, हाउ का मतलब क्या होता है, how many का मतलब क्या होता है, वाट, वेयर, when, जितने भी है वो बताए हुए हैं, वूम, वू। तो इन, इनकी सहायता से पहले आपको इनको लिखना है कि ये अनसीन पैसेज हैं, ये पठित गद्यांश। चौदह नंबर का आपका प्रश्न आता है, दो पैसेज आते हैं सात सात नंबर के। तो आपको डेली का जब तक ये 31 अगस्त है, 31 अगस्त तक आपको कंटिन्यू एक पैसेज पैराग्राफ, पैराग्राफ उतारना नहीं है, पढ़ना है, उसमें से देखकर आपको आंसर करने, गलत हो तो होने दो, कोई बात नहीं है, फिर आप अपने आंसर मिला लेना। और कोई भी प्रश्न समझ में नहीं आए आप बता सकते हो कि इसमें से, इस मटेरियल में से हमने किया था और इसका आंसर हमें थोड़ा समझ में नहीं है, वो आप पूछ सकते हो। डेली का एक आपको करना है अनसीन पैसेज, कोशिश करनी है किस प्रकार से ये हल होगा। दो तीन सेंटेंस और करते हैं। इस सेंटेंस को आपको चेंज करना है, किस प्रकार से चेंज होगा। Teacher said to the student did you study this lesson yesterday. Change कर लिया होगा। सेड टू किसमें चेंज होगा? आस्क्ड में। इन्वर्टेड कोमा को हटाने के लिए क्या लगाएँगे? इफ। क्यों लगाया? क्योंकि हेल्पिंग वर्ब से वाक्य की शुरुआत है। Did plus verb की first form past simple tense किसमें चेंज होता है? पास्ट परफेक्ट में। पहले सब्जेक्ट आएगा यू, तो you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट में क्या है? स्टूडेंट। अब विद्यार्थी है वो कोई भी हो सकता है, लड़की है चाहे लड़का, विद्यार्थी दोनों ही हो सकते हैं। तो विद्यार्थी के लिए हम किसका यूज करेंगे? ही और सी का। तो आपको दोनों को ही लिख देना है कि यहाँ पर क्या होगा, ही या सी। ठीक है, समझ में आया होगा। विद्यार्थी कोई भी हो सकता है, तो स्टूडेंट्स नहीं लिखा हुआ। अब देखो यहाँ पर मैंने एक बार तो ये कर दिया ही और सी, क्यों किया? क्योंकि जो स्टूडेंट है वो सिंगुलर है। अभी मैंने यहाँ पर चेंज करके कर दिया स्टूडेंट्स। अब बताओ क्या होगा?
अब एक विद्यार्थी नहीं है, है ना, एक से ज़्यादा विद्यार्थी हैं, तो अब यहाँ पर क्या होगा, देखो फर्स्ट सेकंड पर्सन तो आ नहीं सकता, थर्ड पर्सन में एक ही प्रोन-, प्लूरल प्रोनाउन होता है, वो कौन सा होता है, दे होता है कि नहीं होता है। He singular, she singular, it singular, लेकिन दे क्या होता है, प्लूरल होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये यू है, सेकंड पर्सन है, इसके अनुसार चेंज होगा। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स प्लूरल है तो क्या हो जाएगा, दे। बात समझ में आई होगी। फिर डिड है तो डिड का क्या हो जाएगा, had. Study third form studied. They this का क्या होगा, that lesson, और यस्टरडे का the previous day, the previous day. इस प्रकार से हमें ये करना है। और, और भी आपको खुद को जो मैंने काम बताया है, जो वो पूरा काम कंप्लीट करना है आपको डेली का। समझ में नहीं आए पूछ लेना। पहले अनसीन पैसेज में डब्ल्यू एच वर्ड का मतलब क्या होता है, किसका आंसर कैसे दिया जाता है, वो पढ़ना है आपको। बाकी आपको 31 तारीख के बाद में जो पैसेज है, पैराग्राफ है 60 वर्ड्स वाले, वो भी आपको दिए जाएंगे। और आपके पास गोल्डन रेज बुक आ जानी चाहिए, जो भी है आपके पास मित्र जहाँ पर भी जो 10th में थे उनसे उन, पा-, किताब लेकर, ताकि हम अपने जो पाठ हैं वो कुछ आगे कर सकें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।